नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल को हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, जो बिल्कुल मुफ्त है। नमस्कार दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Raksha bandhan के पवित्र पर्व के बारे में कि किस मुहूर्त में आपको Raksha bandhan का त्यौहार मनाना है और भद्रा का समय क्या होगा, क्योंकि हमारे शास्त्रों के अनुसार भद्रा काल में Raksha bandhan का त्यौहार नहीं मनाया जाता है। दोस्तों, Raksha bandhan का त्यौहार हिंदू धर्म में बड़े त्योहारों में से एक है, जिसे सावन माह की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। इस Raksha bandhan के पर्व के साथ ही सावन माह की समाप्ति हो जाएगी। यह त्यौहार भाई बहन के प्यार का प्रतीक है। इस दिन बहन अपने भाइयों की कलाई में रक्षा सूत्र बांधकर भाइयों से अपनी सुरक्षा का वचन लेती हैं। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि भाई की दीर्घ आयु, तरक्की व खुशियों की कामना के लिए अगर बहन शुभ मुहूर्त में राखी बांधे तो भाई के सारे कष्टों का निवारण होता है और जीवन में खूब तरक्की मिलती है। इस साल Raksha bandhan का त्यौहार 26 अगस्त 2018 दिन रविवार को मनाया जाएगा और सावन माह की पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ 25 अगस्त दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट से लेकर 26 अगस्त को शाम पाँच बजकर तीस मिनट तक रहेगी और राखी बांधने का शुभ मुहूर्त 26 अगस्त की सुबह पाँच बजकर उनसठ मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि 11 घंटा 26 मिनट होगी और Raksha bandhan में दोपहर का शुभ मुहूर्त दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर बारह मिनट तक रहेगा और इस मुहूर्त की कुल अवधि दो घंटा तैंतीस मिनट होगी। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार भद्रा काल में राखी बांधना अशुभ माना जाता है। इस बार भद्रा 26 अगस्त को सूर्योदय से पूर्व ही समाप्त हो जाएगा, इसलिए आप 26 अगस्त को दिन भर Raksha bandhan का त्यौहार उल्लास के साथ मना सकते हैं। दोस्तों, इस बार Raksha bandhan में पंचक योग बन रहा है, जिसमें मान्यता है कि कोई भी शुभ काम नहीं किए जाते हैं, लेकिन पंचक योग Raksha bandhan में बाधक नहीं होगा।
आप इस दिन पूरा दिन Raksha bandhan का त्यौहार मना सकते हैं। इस दिन बहनें सुबह उठकर नए वस्त्र धारण करें, फिर पीतल व सोने चांदी की थाली लें। यदि इनमें से कुछ भी ना हो तो आप स्टील की थाली भी ले सकते हैं। फिर थाली में रोली, हल्दी, अक्षत यानी साबुत चावल, राखी व मिठाई रखें। फिर इस थाली को घर के मंदिर में रखें और भगवान को भी तिलक व भोग लगाएं। इसके बाद आप अपने भाई के माथे पर तिलक करें, फिर उनकी आरती करें और अक्षत लगाते हुए भाई की दीर्घायु की कामना करें। फिर दाहिने हाथ की कलाई में रक्षा सूत्र यानी राखी बांधें और अपने भाई का मुंह मीठा करवाएं। दोस्तों, इस दिन भाई व बहन दोनों को Raksha bandhan की पूजा तक व्रत व भूखे पेट रहना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार राखी बांधने तक भाई व बहन को खाली पेट अवश्य ही रहना चाहिए। इससे दोनों के जीवन में खुशियां आएंगी और जीवन में सफलता मिलेगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।